प्रश्न सैंतीस, खाली स्थानों को भरें। क, एक वर्ष, एक वर्ष बराबर, तो एक वर्ष में कितना महीने होते हैं? तो एक वर्ष में बारह महीने होते हैं। ख, एक महीना, तो एक महीना बराबर कितना दिन होते हैं? तो एक महीना में तीस दिन होता है। तो कोई कोई महीना में इकतीस दिन भी होता है, लेकिन ज़्यादातर महीना में तीस दिन ही होता है। ठीक है, तो एक महीना बराबर कितना लिखेंगे? तीस दिन। तो एक महीना में तीस दिन ही मानकर चला जाता है। ठीक है, तो तीस दिन ही लिखेंगे, एक महीना बराबर तीस दिन। ग, एक घंटा, तो एक घंटा बराबर कितना मिनट होता है? तो एक घंटा में साठ मिनट होता है। तो यहाँ पे क्या भरेंगे रिक्त खाली स्थान में? साठ। एक घंटा बराबर साठ मिनट। घ, एक दिन, तो एक दिन बराबर कितना घंटा होता है? एक दिन बराबर कितना घंटा होता है? तो एक दिन में चौबीस घंटा होता है। एक दिन में चौबीस घंटा होता है। अड़ा, एक लीप ईयर, एक लीप ईयर बराबर, एक लीप ईयर बराबर कितना दिन होता है? तो एक लीप ईयर में तीन सौ छियासठ दिन होता है। देखिए एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन माना जाता है। लीप ईयर जो है हर चार साल के बाद आता है, जिसमें कि फरवरी में जो है उनतीस दिन होता है, तो वही एक दिन बढ़ जाता है। जब फरवरी में उनतीस दिन होगा उसी को लीप ईयर कहते हैं। जिस भी साल का फरवरी में उनतीस दिन होता है उस साल को क्या कहते हैं? लीप ईयर, क्योंकि एक दिन बढ़ जाता है। ऐसे तीन सौ पैंसठ दिन साल में होता है, लेकिन चार चार साल के बाद एक लीप ईयर आता है जिसमें कि एक दिन बढ़ जाता है, जो कि हो जाता है तीन सौ छियासठ दिन, यानी फरवरी में एक दिन बढ़ जाता है। फरवरी जो है उनतीस दिन का हो जाता है उस दिन।
च एक मिनट, एक मिनट बराबर कितना सेकंड होता है? तो एक मिनट में साठ सेकंड होता है। छः, छः में है वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में बराबर दिन होंगे। तो वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में कितना दिन होंगे? तो देखिए वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में, अब उन्नीस सौ छियानवे लीप ईयर है या साधारण ईयर है, ये कैसे पता चलेगा? तो देखिए उन्नीस सौ छियानवे अगर चार से कट जाता है, उन्नीस सौ छियानवे अगर चार से पूरा पूरी भाग लग जाता है तो ये लीप ईयर होगा। ठीक है, तो चार से भाग दे करके देखेंगे उन्नीस सौ छियानवे में, तो चार चौक सोलह घटाएंगे तो तीन आएगा, फिर नौ उतारेंगे, चार नंबर छत्तीस, घटाने पे कितना आएगा तीन, फिर छः उतारेंगे, चार नंबर छत्तीस, शून्य। तो देखिए चार से पूरा पूरी कट जा रहा है, उन्नीस सौ छियानवे जो है चार से देखिए पूरा पूरी भाग लग जा रहा है क्योंकि शेषफल शून्य आया है। तो इसका मतलब कि उन्नीस सौ छियानवे में तीन सौ छियासठ दिन होगा। अगर उन्नीस सौ छियानवे चार से नहीं कटता तो तीन सौ पैंसठ दिन होता। ठीक है, तो उन्नीस सौ छियानवे क्या हो गया, लीप ईयर, क्योंकि चार से कट जा रहा है, क्योंकि हर चार साल के बाद लीप ईयर आता है। तो चार से उन्नीस सौ छियानवे कट जा रहा है, इसका मतलब ये लीप ईयर है, यानी उन्नीस सौ छियानवे के फरवरी में उनतीस दिन होगा। तो वही एक दिन बढ़ जाता है तो तीन सौ पैंसठ दिन होता है ऐसे साल में, लेकिन उन्नीस सौ छियानवे में तीन सौ छियासठ दिन हो, होगा। ज वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में तो उन्नीस सौ छिया उन्नीस सौ संतानवे में कितना दिन होगा? तो देखिए उन्नीस सौ संतानवे में तीन सौ पैंसठ दिन होगा। कैसे?
उन्नीस सौ संतानवे जो है चार से नहीं कटेगा, क्योंकि उन्नीस सौ छियानवे में तीन सौ छियासठ दिन हुआ है, तो उन्नीस सौ छियानवे के बाद चार साल बाद आएगा लीप ईयर। देखिए ऐसे भी उन्नीस सौ संतानवे को चार से अगर भाग देंगे तो चार से नहीं कटेगा ये, ठीक है, तो चार से नहीं कटेगा, इसका मतलब ये लीप ईयर नहीं है, तो इसमें तीन सौ पैंसठ दिन ही होगा। जो साल चार से कट जाएगा वही लीप ईयर होगा। तो उन्नीस सौ संतानवे के फरवरी में अट्ठाईस दिन होगा, एक दिन कम जाता है इसीलिए तीन सौ पैंसठ दिन होगा उन्नीस सौ संतानवे में। उन्नीस सौ अंठानवे में भी तीन सौ पैंसठ दिन होगा, उन्नीस सौ निन्यानवे में भी तीन सौ पैंसठ दिन होगा, लेकिन वर्ष दो हज़ार में तीन सौ छियासठ दिन होगा, क्योंकि दो हज़ार जो है चार से कट जाता है। प्रश्न अड़तीस, घड़ी को देखकर समय बताएं। तो इसमें देखिए, इस घड़ी में छोटा सुई जो है दो और तीन के बीच में है और बड़ा सुई छः पे है। तो छोटा सुई घंटा बताता है और बड़ा सुई मिनट, ठीक है। छोटा सुई क्या बताता है? घंटा, और बड़ा सुई मिनट बताता है। तो दो और तीन के बीच में है, यानी दो बजकर, तो इस घड़ी में क्या हुआ है, दो बजकर, क्योंकि दो के बाद है और तीन से पहले है, इसका मतलब दो बजकर, अब देखिए बड़ा सुई छः पे है, बड़ा सुई कहाँ पे है? छः पे है, तो छः को पाँच से गुना कर देंगे तो छः पच्चे हो जाएगा तीस, यानी दो बजकर तीस, तो कितना बजा है? दो तीस, दो बजकर तीस मिनट हुआ, यानी दो तीस बजा है इसमें, इस घड़ी में, ठीक है। तो छोटा सुई घंटा बताता है, बड़ा सुई मिनट बताता है। तो दो और तीन के बीच में है, यानी दो बजकर छः पे है बड़ा सुई, तो छः को पाँच से गुना कर देंगे तो छः पच्चे तीस हो जाएगा। जहाँ पे भी सुई रहेगा बड़ा सुई, उसको पाँच से गुना कर देंगे, सात पे रहेगा तो पाँच से गुना करेंगे तो पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। तो दो बजकर तीस हुआ है यहाँ पे। अब इस घड़ी में देखिए, छोटा सुई जो है घड़ी का तीन और चार के बीच में है, यानी तीन के बाद है, चार के पहले है, तो तीन बजकर तीन बज के देखिए तीन और चार के बीच में है तो तीन बज कर के कितना मिनट हुआ है। अब मिनट वाला सुई देखेंगे तो घंटा वाला सुई होता है छोटा सुई, मिनट वाला सुई होता है बड़ा सुई। तो मिनट वाला सुई आठ पे है तो पाँच से गुना कर देंगे आठ को, जहाँ पे भी रहेगा बड़ा सुई उसको पाँच से गुना करेंगे तो आठ पचे चालीस हो जाएगा, यानी तीन बजकर चालीस मिनट हुआ है। तीन चालीस बजा है तो तीन चालीस यहाँ पे बजे लिख देंगे, कॉमा। अब इसमें देखिए बड़ा सुई, ये बड़ा सुई बारह पे है, छोटा सुई आठ पे है, तो आठ बजकर छोटा सुई कहाँ पे है, आठ पे है, तो आठ लिखेंगे यहाँ पे, और बड़ा सुई बारह पे है तो बारह को पाँच से अगर गुना करेंगे तो बारह पच्चीस साठ होगा, ठीक है। तो साठ नहीं लिखेंगे यहाँ पे, जीरो जीरो लिखेंगे क्योंकि आठ बजा है। जब बारह पे बड़ा सुई हो तो वहाँ पे पाँच से गुना नहीं करेंगे, सिर्फ जीरो जीरो लिख देंगे क्योंकि एक घंटा में साठ मिनट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे साठ हो गया, बारह पच्चीस साठ, यानी आठ बजा है। तो छोटा सुई आठ पे है, बड़ा सुई बारह पे है, तो इसका मतलब आठ बजा है।